Good morning, class 6th. Today we read our topic continent. कल हमने चैप्टर फाइव स्टार्ट किया था, जिसमें हेडिंग है, टाइटल है हमारे चैप्टर फाइव की major domains of the earth. कल हमने फोर डोमेन्स के बारे में पढ़ा और इसके फर्स्ट डोमेन्स में हमने पढ़ा कि लार्ज मासेस को हम कहते हैं कॉन्टिनेंट और लार्ज वाटर बॉडीज़ को हम कहते हैं ओशियन। तो आप देखिए, आज हम कॉन्टिनेंट पढ़ते हैं। सबसे पहले हमें पता क्या होना चाहिए बेटा, सेवन मेजर कॉन्टिनेंट्स हैं सिक्स क्लास। सबसे पहले हमें पता होना चाहिए कि हमारे कॉन्टिनेंट कितने हैं बेटा, seven. There are separated by large water bodies. ये आपस में एक दूसरे से अलग होते हैं लार्ज वाटर बॉडीज़ से। और ये कॉन्टिनेंट्स हैं, नाम देखिए बेटा, Asia, Europe, Africa, North America, South America, Australia, Antarctica. अब जब आपने, मैंने कल आपको मैप दिखाया था 5.1, उसमें मैंने आपको कॉन्टिनेंट्स दिखाए थे बेटा, जिसमें आपका एक क्वेश्चन था कि क्या वाटर बॉडीज़ की तरह कॉन्टिनेंट भी ए, एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। तो दो कॉन्टिनेंट्स को छोड़ के सभी कॉन्टिनेंट्स एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। हमने नोटिस किया greater part of the land mass lie in the northern hemisphere. जो ग्रेटर पार्ट है लैंड मास का वो उत्तरी गोलार्ध में है। एशिया क्या है बेटा, लार्जेस्ट कॉन्टिनेंट। एक जीके क्वेश्चन है बेटा, लार्जेस्ट कॉन्टिनेंट इज एशिया। ये कवर करता है वन थर्ड, एक तिहाई total land area of the earth, यानी अर्थ का जो टोटल लैंड एरिया है उसका वन थर्ड किस में है बेटा, एशिया में है। एक तिहाई हिस्सा किस में है, एशिया में है। और जो continents lie in the eastern hemisphere, जो ये कॉन्टिनेंट है ये पूर्वी हेमिस्फीयर में है, यानी पूर्वी गोलार्ध में है। और Tropic of Cancer passes through this continent, और जो कर्क रेखा है वो इस कॉन्टिनेंट से गुजरती है। एशिया सेपरेट होता है यूरोप से, किससे, यूराल माउंटेन के द्वारा जो वेस्ट में है उसके। और जो combined land mass of Europe और एशिया को हम क्या कहते हैं बेटा, यूरेशिया, यानी यूरोप प्लस एशिया यूरेशिया। जिसमें हम पॉइंट्स में लिखेंगे लार्जेस्ट कॉन्टिनेंट है ये, अर्थ का टोटल जो एरिया उसका वन थर्ड एरिया है इसमें, ईस्टर्न हेमिस्फीयर में है Asia continent. Tropic of Cancer इसके, इस कॉन्टिनेंट से होते हुए जाती है, पासिस थ्रू होती है। एशिया यूरोप से सेपरेट होता है यूरोल, यूराल माउंटेन के द्वारा जिसके वेस्ट में है। और यूरे, यूरोप और एशिया को कंबाइंड रूप से हम क्या कहते हैं, यूरेशिया। अब आप आएंगे यूरोप पे। ये मच स्मॉलर देन एशिया, बहुत ज़्यादा छोटा है एशिया से। और ये जो कॉन्टिनेंट है ये कहाँ पे स्थित है बेटा, वेस्ट ऑफ एशिया। और जो आर्टिक सर्कल है वो पासेस थ्रू, किससे पासेस थ्रू होता है बेटा, थ्रू it जो आर्टिक सर्कल है वो इससे पासिस थ्रू होता है। It bound by the water bodies on the three sides. कौन है बाउंड बेटा? घिरा हुआ कौन है? ये जो वाटर बॉडीज से आर्टिक सर्कल तो इससे पासिस होता है और तीन तरफ से वाटर बॉडीज से घिरा हुआ है। तो हम क्या कहेंगे इसको? देखिए वाटर बॉडीज से घिरा हुआ है तीन ओर से यूरोप। हम मैप में भी देखते हैं तो यूरोप के तीन और क्या है बेटा, वो जो वर्ल्ड का मैप है उसमें देखेंगे कि थ्री साइड वाटर बॉडीज से घिरा हुआ है, घिरा हुआ है। और जो आर्टिक सर्कल है वो इस पासिस थ्रू इट, जो इसके इससे पासिस थ्रू होता है, जैसे एशिया से ट्रॉपिक ऑफ कैंसर जा रहा था, ऐसे आर्टिक सर्कल इसके द्वारा इसमें से जा रहा है गुजरते हुए। और ये वेस्ट ऑफ एशिया में है, एशिया के वेस्ट में है, और इंडिया एशिया के साउथ में है। अब हम आएंगे अपने तीसरे कॉन्टिनेंट यानी अफ्रीका। ये सेकेंड लार्जेस्ट कॉन्टिनेंट है, यानी एशिया के बाद जो बड़ा कॉन्टिनेंट है वो है अफ्रीका। और जो इक्वेटर जो है, या फिर हम कह रहे कहें कि जीरो डिग्री लैटिट्यूड है, वो रन होती है almost through the middle of the continent, यानी इस कॉन्टिनेंट के लगभग बीच से गुजरती है इक्वेटर। और जो लार्ज पार्ट है अफ्रीका का वो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में है। आप 5.1 में अगर देखते हैं तो आप पाएंगे, क्या पाएंगे कि ये एक अकेला कॉन्टिनेंट है जिसमें से ट्रॉपिक ऑफ कैंसर भी जाता है, इक्वेटर भी जाता है और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न भी पासेस होता है, यानी तीनों रेखाएं इस कॉन्टिनेंट से होते हुए गुजरती हैं। सहारा डेजर्ट याद है बेटा, वर्ल्ड्स लार्जेस्ट डेजर्ट है ये, हॉट डेजर्ट है, ये भी अफ्रीका में है। और ये जो कॉन्टिनेंट है ये बाउंड घिरा हुआ है all side by the ocean and sea, सभी तरफ से ओशियन और सी से घिरा हुआ है। हम फिर मैप में देखेंगे तो आप क्या नोटिस करेंगे कि वर्ल्ड का जो लॉन्गेस्ट रिवर है कौन सी है बेटा? नील रिवर, ये भी अफ्रीका में फ्लो करती है यानी बहती है। अब एक क्वेश्चन दिया गया है, नोटिस करिए, where the equator, Tropic of Cancer and Tropic of Capricorn passes in the map of Africa. यानी मैप ऑफ अफ्रीका में आप देख, देखिए कि कहाँ से होते हुए गुजर रही है। जो इक्वेटर है passes through the middle of part, Tropic of Cancer है वो नॉर्दर्न पार्ट में है और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न है वो सदर्न पार्ट में। किसके सदर्न, किसके मिडल और किसके नॉर्दर्न पार्ट, यानी अफ्रीका की। तो ये हमने अफ्रीका पढ़ा बेटा। अब हम पहले क्या पढ़ेंगे, डू यू नो. क्या पढ़ेंगे बेटा, डू यू नो. इसमें एडमंड हिलेरी न्यूजीलैंड के थे, तेंजिंग नोर्गे शेरपा ये इंडिया का था, ये फर्स्ट मैन थे जो क्लाइंब हुए हाईएस्ट माउंटेन पीक जो माउंट एवरेस्ट है प्लेनेट पे, अर्थ प्लेनेट पे, उस पे कब हुए बेटा ये क्लाइंब किया इन्होंने ट्वेंटी नाइन्थ मई 1953 में। जोंको तबई जो जापान के थे वो फर्स्ट वुमेन थी जिसने रीच किया 16 मई को इस चोटी को, समिट को। और द फ़र्स्ट इंडियन वुमेन थी जिसने क्लाइंब किया हाईएस्ट पीक को ट्वेंटी थर्ड मई 1984 को, वो थी बचेंद्री पाल। और Mount Everest is also known है इन नेपाल। नेपाल में इसको सागर मथा भी कहते हैं। 1965 में Everest was given its official English name by the Royal Geographical Society. अठारह सौ पैंसठ में एवरेस्ट को उसका एक ऑफिशियल इंग्लिश नेम मिला जो दिया गया था रॉयल ज्योग्राफिकल सोसाइटी। देखिए इस पैराग्राफ में आप देखिए कितने सारे जीके क्वेश्चन हैं, यानी एडमंड हिलेरी, तेंजिंग नोर्गे पहले मैन थे जो हाईएस्ट माउंटेन पीक पे गए। फिर आप देखिए औरतों के नाम आ गए, जुंको तबई जापान की थी और इंडियन की वुमेन थी बचेंद्री पाल। फिर आप देखिए नेपाल में इसका नाम है सागरमाथा और ना 1865 में इसको ऑफिशियल इंग्लिश नेम मिल गया था एवरेस्ट, जो रॉयल ज्योग्राफिकल सोसाइटी द्वारा दिया गया था। अब हम आ जाते हैं अपने नॉर्थ अमेरिका कॉन्टिनेंट पे। ये थर्ड लार्जेस्ट कॉन्टिनेंट है बेटा वर्ल्ड का, जो लिंक टू साउथ अमेरिका जो जुड़ा हुआ है साउथ अमेरिका से बाय वेरी नैरो स्ट्रिप, बहुत ही सकड़ी पट्टी है लैंड की, जिसको हम कहते हैं इथूसमस ऑफ पनामा। यानी इथूसमस ऑफ पनामा एक सकड़ी पट्टी है जिसके द्वारा south North America South America से जुड़ा हुआ है। ये जो कॉन्टिनेंट है वो पूरी तरीके से नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में है और वेस्टर्न हेमिस्फीयर में है, एंड पूरी तरीके से नॉर्दर्न और वेस्टर्न हेमिस्फीयर में सिचुएटेड है नॉर्थ अमेरिका। ये देखिए नीचे नॉर्थ अमेरिका और साउथ अमेरिका को जोड़ने वाला इथूसमस, अभी जो हमने पढ़ा इथूसमस क्या है, एक नैरो स्ट्रिप है बेटा जो लैंड की जो ज्वाइन करती है टू लैंड मासेस को। अभी इंडिया में देखिए श्रीलंका और भारत को जोड़ने वाली स्ट्रिक है Palk Strait. Name the strait between India and Sri Lanka, वो है पाक स्ट्रिक। ये एक स्ट्रिक है, नैरो पासेज है वाटर पे, कनेक्ट करता है टू लार्ज वाटर बॉडीज़ को, या कहें सी और ओशियन को। ठीक, ये बे ऑफ बंगाल है, अरेबियन सी है, ये इंडिया है, ये श्रीलंका है। यहाँ पे पाक स्ट्रिक है जो इन दोनों को जोड़ता है। ये इथूसमस और स्ट्रेट क्या दिया रखा है बेटा दोनों। इथूसमस तो नॉर्थ अमेरिका और साउथ अमेरिका को जोड़ता है। पेज पलटिए बेटा अपने। Oceans surround this continent, can you name this ocean? Three oceans है बेटा जो इस कॉन्टिनेंट के सराउंड है। कौन सा कॉन्टिनेंट पढ़ रहे थे? नॉर्थ अमेरिका। तो आर्टिक ओशियन नॉर्थ में है, पैसिफिक ओशियन वेस्ट में है और अटलांटिक ओशियन ईस्ट में है। समझ में आ गया? नॉर्थ अमेरिका के तीनों ओर से जो सागर हैं वो महासागर बता रखे हैं। साउथ अमेरिका देखिए, ये मोस्टली इन सदर्न हेमिस्फीयर, ये सदर्न हेमिस्फीयर में है बेटा साउथ अमेरिका। दो ओशियंस हैं जो इसका सराउंड करते हैं ईस्ट और वेस्ट में। ईस्ट में क्या है? साउथ पैसिफिक ओशियन है ईस्ट में और साउथ अटलांटिक ओशियन है वेस्ट में।
यानी ईस्ट में दक्षिणी प्रशांत महासागर और ईस्ट वेस्ट में साउथ अटलांटिक ओशियन। अब आ जाइए एंडीज, जो वर्ल्ड का लॉन्गेस्ट माउंटेन रेंज है बेटा, run through its length from north to south, figure 5.1 में देखेंगे। साउथ अमेरिका है वो वर्ल्ड की लार्जेस्ट जो रिवर है अमेजन, वो इसी में है बेटा, साउथ अमेरिका में विश्व की सबसे बड़ी नदी अमेजन। अब आ जाइए ऑस्ट्रेलिया, ये स्मॉलेस्ट कॉन्टिनेंट है, लार्जेस्ट था एशिया, स्मॉलेस्ट है ऑस्ट्रेलिया। ये एंटायरली सदर्न हेमिस्फीयर में है और surrounded all side by the ocean and sea, चारों तरफ से घिरा हुआ है ओशियन और सी से, इसलिए इसको आइलैंड कॉन्टिनेंट कहते हैं। किसको कहते हैं आइलैंड कॉन्टिनेंट? ऑस्ट्रेलिया को। अब आप देखिए बॉक्सेस के द्वारा दिया गया है comparative size of the continent. सबसे बड़ा हमारा एशिया है, इसके सबसे ज़्यादा बॉक्स होंगे, और सबसे छोटा हमारा ऑस्ट्रेलिया, इसके देखिए सबसे कम बॉक्स होंगे। तो जब आप बॉक्स गिनेंगे तो आपको इनके साइज़ का भी पता चल जाएगा। एशिया के बाद अफ्रीका है, ठीक है, फिर नॉर्थ अमेरिका है, साउथ अमेरिका। तो इस तरीके से आप देखेंगे, एक ये बॉक्स गिनोगे तो पता चल जाएगा कि कौन सा बड़ा है और कौन सा छोटा है। अब हम अंटार्कटिका पढ़ लेते हैं। ये पूरी तरीके से सदर्न हेमिस्फीयर में है, एक ह्यूज कॉन्टिनेंट है। South pole lies almost at the centre of this continent, यानी जो दक्षिणी ध्रुव है वो लगभग इसके बीच में है बेटा, और ये लोकेटेड है साउथ पोलर रीजन में। It is permanently covered with thick ice sheet, ये हमेशा मोटी परत से ढका हुआ रहता है। किसकी? आइस की मोटी परत से। और इसमें कोई परमानेंट ह्यूमन सेटलमेंट नहीं है, स्थायी इसमें मानव बस्ती नहीं है। बहुत सारे कंट्री है जो रिसर्च स्टेशन है यहाँ पे अंटार्कटिका में। इंडिया का भी रिसर्च स्टेशन है यहाँ पे जिसका नाम है मैत्री और दक्षिण गंगोत्री। तो अंडरलाइन कर लीजिए, अंटार्कटिका में इंडिया के जो रिसर्च सेंटर हैं वो है दक्षिण गंगोत्री और मैत्री। क्लियर बेटा? ये आज हमने क्या पढ़ा? कॉन्टिनेंट्स पढ़े, सेवन कॉन्टिनेंट्स पढ़े जो लिथोस्फीयर के अंडर सब टॉपिक थे, और हमने सेवन कॉन्टिनेंट्स के बारे में थोड़ा थोड़ा जो बेसिक नॉलेज होनी चाहिए, क्योंकि आपकी class 6 है बेटा, आपके लिए इतनी बेसिक नॉलेज बहुत है। जब जैसे जैसे आप अगली क्लास में जाएंगे आपको इनके बारे में और जानकारी मिलेगी। घर का होमवर्क है बेटा आपका हो, आ, करके लाना है हाइड्रोस्फीयर। क्या करके लाओगे बेटा? हाइड्रोस्फीयर।